कैसे हैं आप लोग? हम जो पिछले क्लास में पढ़ाई कर रहे थे, यदि मैं थोड़ा सा आपको रिमाइंड कराने की कोशिश करूँ कि पिछले क्लास में हमने क्या पढ़ाई किया था, तो हम error analysis पे थे, ठीक है। यदि हम आ, सही से देखें तो हमने अभी जो स्टार्ट किया था वो error analysis जो है वो स्टार्ट किया था, और वहाँ पे थोड़ा सा रिवाइज मैं करा देता हूँ। सबसे पहले हमने देखा था कि यदि हमारे पास में कोई क्वांटिटी है और वो दो चीज़ों से बना हुआ है, ठीक है, यदि एक क्वांटिटी है और वो दो चीज़ से बना हुआ है, ए और बी के समेशन या डिफरेंस से बना हुआ है, तो इस केस में यदि हमें यदि एब्सोल्यूट एरर y में निकालना हो तो वो सिंपली जो हो जाता है वो एब्सोल्यूट एरर a का और प्लस एब्सोल्यूट एरर b का सिंपली एडिशन हो जाता है, जिसको हम प्लस माइनस में ऐसे लिख सकते हैं, ठीक है। मतलब सिंपल जो एब्सोल्यूट एरर का समेशन होता है, है ना, जो सम होता है, सम ऑफ एब्सोल्यूट एरर किसमें हो जाता है, उसके रिजल्ट में हो जाता है, ठीक है। सिमिलरली हमने एक दूसरा चीज़ देखा था, जो सेकेंड कैटेगरी देखा था कि यदि y में a और b क्वांटिटी मल्टीप्लाई है और डिवाइड है, मल्टीप्लाई है और डिवाइड है, और इसमें यदि रिजल्ट में हमें एरर निकालना है तो रिजल्ट में जो एरर, उसका जो रिलेटिव एरर होता है वो सिंपली ऐड हो जाता है ये दोनों के रिलेटिव एरर से, मतलब ए का जो रिलेटिव एरर है और प्लस जो बी का रिलेटिव एरर है उस वो दोनों ऐड हो जाते हैं। तो सिंपल इसमें जो हमारे पास आता है ये ये हो जाता है कि ये सम ऑफ हम कह सकते हैं रिलेटिव एरर, किसमें, सम ऑफ रिलेटिव एरर किसमें करते हैं, रिजल्टेंट में आ जाएगा, ठीक है। तो ये दो चीज़ देखे थे। अब उसी का एक्सटेंशन हमें देखना है नेक्स्ट में। जैसे थर्ड में यदि मैं आपसे बात करता हूँ, लेट्स से कि थर्ड में यदि मैंने आपसे बात किया कि एक कोई y जो है y is equal to A square है, लेट्स से ए स्क्वायर है या in general a to the power n है, तो इसमें हमें वही निकालना है कि कैसे एरर y में निकल सकता है। तो इसको समझने के लिए एक सिंपल काम करते हैं। क्या करते हैं, सपोज करो कि y इक्वल टू यदि ए स्क्वायर होता, y equal to A square होता, इसको a इंटू ए लिख पाते हैं हम। ये किस फॉर्मेट से मैच कर रहा है, सेकेंड फॉर्मेट से मैच कर रहा है। तो इसमें डेफिनेटली यदि हमारे पास में रिलेटिव एरर, क्योंकि मल्टीप्लिकेशन के फॉर्मेट में है, तो रिलेटिव एरर जो y में होगा, रिजल्ट में होगा, वो सिंपली हम कह सकते हैं कि जो a में रिलेटिव एरर है वो दोनों का समेशन हो जाएगा, और चूंकि a इंटू ए है तो ये ये हो जाएगा, सिंपली हम कह सकते हैं two times of del A by A हो गया। मतलब यहाँ पे यदि आप ऑब्जर्व करोगे तो जो ये स्क्वायर है, चूंकि ए स्क्वायर है तो वो यहाँ पे आ गया डेल ए बाई ए में, किसमें, रिजल्ट के जो रिलेटिव एरर है उसमें, ठीक है। तो इसीलिए, इसीलिए आप ये कंक्लूजन निकाल सकते हो कि यदि y is equal to a to the power n है, y is equal to a to the power n है, तो वहाँ पे यदि del y by y relative error in result निकाले तो वो n times of relative error in a आ जाएगा, ठीक है। ये चीज़ हो गया हमारे पास में। तो ये हमारे पास में तीसरा पेयर आ गया जो इसकी तरह है, ठीक है। तो तीसरा पेयर हमारे पास में आ गया। तो यहाँ पे क्या हो गया, n times of, n times of relative error in A, है ना। ये क्या हो गया, n times of relative error, relative error in A क्या हो गया, वो रिलेटिव एरर इन रिजल्टेंट मतलब y हो गया, ठीक है। तो इस चीज को एक्सटेंड भी किया जा सकता है। इसको यदि आप एक्सटेंड करना चाहते हो थर्ड को, तो फोर्थ में हम ऐसा कर सकते हैं कि इन जनरल यदि y is equal to a to the power n रहे, b to the power m रहे और लेट से c to the power कुछ p मान लेते हैं, तो यहाँ पे यदि आपने रिलेटिव एरर निकालने की कोशिश किया, डेल y बाई y निकालने की कोशिश किया, तो ये सिंपली कितना हो जाएगा, तो जैसे पहले पोर्शन के लिए यहाँ पे हो जाता n times of del A by A, ठीक है, फिर प्लस इसके लिए क्या हो जाएगा m times of del B by B, और ध्यान रहे ये भी प्लस में ही आएगा p times of del C by C। तो यहाँ पे जो रिजल्टेंट आया है, रिजल्टेंट में y में जो रिलेटिव एरर है वो n times of relative error in A, m times of relative error, जो ये m क्या है इसके पावर है, m times of relative error in B, p times of relative error in C, ऐसे आ जाता है। तो ये इसी का जस्ट एक्सटेंशन हो गया, जो थर्ड है उसी का जस्ट एक्सटेंशन हो गया फोर्थ, ठीक है। तो ये पूरा हमारे पास में एक तरह से कह सकते हैं error analysis के उसमें फॉर्मूला है। अभी हम क्या करते हैं, कुछ कुछ क्वेश्चन करेंगे तो हमारे और ये चीज़ हैबिचुअल उसमें आ जाएगा, ठीक है। तो पहले एग्जाम्पल से हम स्टार्ट करते हैं आज के क्लास का पहले एग्जाम्पल में। सपोज करो आपको पता है कि जो P होता है वो आई स्क्वायर आर होता है, है ना। तो यदि मैं ऐसा दे दूं, ध्यान देना, ऐसा यदि मैं दे दूं कि I जो है, I जो है वो लेट से ten plus minus one percent है, ठीक है, और R जो है वो सपोज करो कि hundred plus minus point five percent है, पॉइंट फाइव परसेंट है। तो ध्यान रहे यहाँ पे I का हमने रिलेटिव एरर दिया है, ना कि एब्सोल्यूट एरर दिया है। और ये जो रिजल्टेंट है, ये जो रिजल्टेंट है उसमें आई स्क्वायर है इंटू आर है। तो यहाँ से फॉर्मूला के अनुसार से यदि हमें डेल पी बाई पी है, ऐसा यदि हम लिखे तो एक्चुअली में ये कितना हो जाएगा, two times of del I by I, क्योंकि ये मल्टीप्लिकेशन के फॉर्मेट में है इसलिए रिलेटिव एरर का समेशन होगा, और डेल आर बाई आर. इसे परसेंटेज में हमें पता है तो ठीक है। तो ऑब्वियसली यदि हम इसमें देखें तो ये चीज़ हमारे पास में क्या हो जाएगा, two times of del I, ये वन परसेंट दिया हुआ है, ठीक है, और ये पॉइंट फाइव परसेंट दिया हुआ है, तो सिंपली जो आंसर हो जाएगा टू परसेंट और plus point five percent, two point five percent ऐसे हो गया। तो इसीलिए यदि हमें P लिखना रहे तो P का जो आंसर होगा आई स्क्वायर मतलब टेन का स्क्वायर इंटू हंड्रेड और प्लस माइनस हम यहाँ पे लिख देंगे टू पॉइंट फाइव परसेंट, ठीक है। तो this is the answer, clear. तो अब आपको दिख रहा है कि यदि कोई मल्टीप्लिकेशन में रहे तो किस तरह से हम उसे अटेन कर सकते हैं, किस तरह से हम उसे सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। दूसरा, यदि इसी में जस्ट रिमाइंड कराने के लिए मैं एक क्वेश्चन दे दूं कि यदि सपोज करो कि यहीं पे इंफॉर्मेशन अलग फॉर्मेट में रहता, इंफॉर्मेशन यदि अलग फॉर्मेट में रहता, जैसे सपोज करो कि कोई y है और y is equal to A square B cube upon C four times है, और दिया गया है कि a जो है, a जो है हंड्रेड प्लस माइनस टू है, b जो है फिफ्टी प्लस माइनस वन है, और c जो है लेट से हंड्रेड प्लस माइनस पॉइंट फाइव है, ठीक है। और यहाँ पे यदि आपको इसमें एरर निकालना रहता तो जो भी एरर निकालने का मतलब रिलेटिव या एब्सोल्यूट जो भी निकालने के लिए कहता तो क्या होता, तो आपको दिख रहा है कि ये सब मल्टीप्लिकेशन या पावर में रहे तो हम रिलेटिव एरर इसका निकाल सकते हैं। किसका, y का। डेल y बाई y निकालना आसान होता है और उसको हम लिख सकते हैं कितना, टू टाइम्स ऑफ जो a में रिलेटिव एरर था प्लस थ्री टाइम्स ऑफ जो b में रिलेटिव एरर था, ठीक है, अब प्लस फोर टाइम्स ऑफ जो c में रिलेटिव एरर था। ये चीज़ हम रिलेटिव एरर रिजल्टेंट में लिख सकते हैं, जैसा कि हमने ये फॉर्मूला देखा था जस्ट प्रीवियस उसमें, ठीक है, ये फॉर्मूला देखा था, उसी को हम अप्लाई कर रहे हैं। तो अब यदि इसमें देखोगे तो जो क्वेश्चन दिया गया है उसमें, इस क्वेश्चन में ये एब्सोल्यूट एरर दिया गया है, लेकिन हमें चाहिए हर चीज़ का उसका क्या रिलेटिव एरर चाहिए। तो इसलिए हम इसको यदि सॉल्व करेंगे तो कैसे लिखेंगे, इसको सॉल्व करेंगे hundred and two is what percent of hundred, तो two by hundred into hundred, two कितना परसेंट है हंड्रेड का, तो ये हो गया टू परसेंट। तो इसलिए यहाँ पे ये तो सीधे हो गया hundred plus minus two percent.
फिर यदि यहाँ पे हम यहाँ पे यदि सॉल्व करते हैं इसको तो क्या होगा, 50 प्लस माइनस 1, तो 1 is what percent of 50, 150 का कितना परसेंट है, तो हम क्या कहेंगे ये 50 तो है ही, प्लस माइनस 1 जो है 50 का कितना परसेंट है, तो ऐसा लिख देंगे। तो ये कितना हो गया, ये 2 हो गया, तो इसलिए इसका आंसर हो जाएगा 50 प्लस माइनस 2%। फिर नेक्स्ट में यदि हम यहाँ पे आए तो इसमें हम देखेंगे कि, अ, 100 प्लस माइनस 0.5 है, तो 0.5 is what percent of 100, तो सीधे दिख रहा है कि 0.5% ही होगा, ठीक है। तो ये चीज़ हो जाएगा 100 प्लस माइनस 0.5%। अब यहाँ पे आंसर लिखना आसान हो जाएगा। क्या आसान हो जाएगा, जब इसको कैलकुलेट करेंगे तो 2 times of del A by A, मतलब इस वाले केस में कितना है 2% है, तो ये हो गया 2% प्लस 3 इंटू बी में कितना परसेंट है, बी, बी वाले पार्ट में भी 2% है, 2%, अब प्लस 4 इंटू सी में कितना परसेंट है, 0.5%, ठीक है। तो टोटल मिला के कितना हो गया, ये हो गया 4% प्लस ये हो गया 6%, अब प्लस ये कितना हो गया 1 बाई, यदि हम 2 करते हैं तो ये प्लस 2%, तो टोटल कितना हो गया 12% हो गया, 12%। तो इसलिए इसका आंसर जब भी लिखेंगे तो ए स्क्वायर मतलब 100 का स्क्वायर इंटू बी क्यू मतलब 50 का whole cube upon C to the power 4 मतलब 100 टू द पावर 4 और प्लस माइनस में 12% ऐसे लिखेंगे। दिस इज द आंसर, ठीक है। तो इसको कैलकुलेट आप कर लोगे, कैलकुलेट करना आसान है। तो इस तरह के क्वेश्चंस आएंगे। तो आपको दिख क्या होगा कि अभी जो हमने आपको सिखाया कि जो रिलेटिव एरर है या एब्सोल्यूट एरर क्या ऐड होगा, तो सिर्फ प्लस और माइनस को छोड़ दो, सिर्फ प्लस और माइनस को आप छोड़ दो, तो प्लस और माइनस में जो हमने देखा है कि प्लस और माइनस में एब्सोल्यूट एरर का सम होता है, बाकी जितने भी मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन, पावर इतना जो भी है, इन सभी के सभी में क्या होता है, रिलेटिव एरर का सम हो जाता है। किसके लिए, रिजल्टेंट के लिए। रिजल्टेंट में रिलेटिव एरर निकालना आसान होता है, ठीक है। तो अब मैं डिफरेंट वैरायटी के क्वेश्चन सिर्फ अभी ले रहा हूँ। एरर का यही इतना फॉर्मेट है, बस डिफरेंट अब से जितना भी हमने पिछले क्लास में पढ़ाया, उसके पिछले क्लास में पढ़ाया, सबसे, अ, मिक्स करके कुछ क्वेश्चंस मैं यहाँ पे ले रहा हूँ। उसके बाद एक थ्योरेटिकल पार्ट पे हम चलेंगे, ठीक है। तो हम कुछ कुछ क्वेश्चंस को करते हैं, क्वेश्चन कैसे कैसे आ सकते हैं उसको देखते हैं, ठीक है। और डिफरेंट जो, अ, इससे रिलेट करके जो क्वेश्चंस हो सकता है वो सब चीज़ मैं आपसे पूछता हूँ एक एक करके, ठीक है। उसको हमें, अ, बनाना है। अभी तक जितना सीखे हो मेरे ख्याल से वो चीज़ आपको, अ, पता चल गया होगा, है ना, जितना अभी तक आपने सीखा होगा इस लेक्चर में, ठीक है। शुरू से यदि हम बात करें तो एक तरह से सबसे पहले हमने सिस्टम देखा था कि एक जनरल सिस्टम में क्या-क्या चीज़ हो सकता है। उसके जस्ट बाद में हमने देखा था कि measurement करते हैं तो measurement जो होगा उसमें एरर डेफिनेटली होगा और एरर मेजर्ड माइनस ट्रू होता है, इसको ध्यान में हमेशा रखना है। और उसको, उसको लिखने का तरीका हमारे पास में क्या रहता है, डिफरेंट रिलेटिव के फॉर्मेट में भी होता है। एक इंस्ट्रूमेंट्स में गारंटीड, अ, वो आता है, गारंटीड एक्यूरेसी एरर आता है, उसके बारे में भी मैंने बता दिया था कैसे वो फुल स्केल पे डिपेंड करता है, तो वो सबको रिवाइज करके रखा करो, एकदम सिंपल है, रिवाइज करके रखा करो। अब हम सिर्फ क्वेश्चन करेंगे error analysis पे। लेट्स से कि हमारे पास में टू रेसिस्टेंस है, है ना, टू रेसिस्टेंस हमारे पास में गिवन है, टू रेसिस्टेंस जो है वो हमारे पास में गिवन है। एक लेट्स से कि आर वन जो गिवन है वो है hundred plus minus four percent और आर टू जो गिवन है वो सपोज fifty plus minus two percent given है, ठीक है। और कह रहा है कि देन फाइंड, और पहले में कह रहा है find equivalent resistance, find equivalent resistance, equivalent resistance निकालना है इफ दे आर कनेक्टेड, यदि ये कनेक्ट कर दिया गया, they are connected in series, यदि वो सीरीज में कनेक्टेड है तो निकालना है। दूसरा में हमें just R one minus R two, uh, calculate करना है। तीसरा में हमें R one into R two calculate करना है और चौथा में हमें R one by R two calculate करना है। सपोज करो पांचवा भी मैं दे सकता हूँ, अभी यहाँ पे रखेंगे। अब जैसे ही ये, ये क्वेश्चन आ गया जहाँ पे मिक्स है, कहीं पे डिफरेंस निकालना है और आपको पता ही है कि यदि सीरीज में जोड़ेंगे तो ये कुछ और नहीं आर वन प्लस आर टू की बात कर रहा है, ठीक है, तो कहीं पे समेशन है। तो सबसे पहला काम करो, जब भी डेटा दिया रहे तो उसका दोनों फॉर्मेट लिख लो। जैसे इसका दूसरा फॉर्मेट एब्सोल्यूट के फॉर्मेट में हंड्रेड और plus minus four percent of hundred is what, four, और इसको यदि हम देखेंगे तो ये fifty plus minus two percent of fifty is what, two percent of fifty मतलब कितना है, two by hundred into fifty, ठीक है, ये कितना हो गया, वन हो गया। तो आप इसको उसी समय में, ठीक है, उसी समय क्या कर लो, उसको एब्सोल्यूट के फॉर्मेट में भी लिख लो तो ज़्यादा बढ़िया रहेगा, ठीक है, क्लियर है। तो जैसे ही आपको यहाँ पे कह दिया, अ, जैसे फोर परसेंट हंड्रेड का, तो वो तो फोर ही हो जाएगा। कैसे लिखोगे, four by hundred into hundred, four percent hundred का, टू परसेंट फिफ्टी का वन हो जाएगा, ठीक है, ठीक है।
क्लियर है? चलो, तो ये दोनों लिखने से आपको फायदा क्या होगा, आगे जो भी जरूरत पड़ता रहेगा उसको हम लिखते रहेंगे, ठीक है। जैसे सपोज करो कि यहाँ पे इसको आंसर करना है सीरीज, मतलब ये, तो ये ही हो जाएगा आर इक्विवेलेंट। तो R equivalent R one plus R two है, तो समेशन जब भी लिखेंगे तो ऑब्वियसली हंड्रेड और फिफ्टी वन फिफ्टी हो गया, लेकिन हमें इसमें प्लस माइनस लिखना पड़ेगा और हमें पता है कि एब्सोल्यूट एरर इसमें सम हो जाएगा, तो ये सीधे फाइव लिख सकते हैं। हाँ, इसका और वर्जन भी हो सकता है। और वर्जन क्या हो सकता है, ये वन फिफ्टी और plus minus five is what percent of fifty, पाँच जो है वो वन फिफ्टी का कितना परसेंट है, मतलब ऐसे कर देंगे तो हो जाएगा, ठीक है। तो, अ, ये कितना हो जाएगा, एक ऐसे गया थ्री टेन बाई थ्री, मतलब इसको आप one fifty plus minus ten by three percent के फॉर्मेट में भी लिख सकते हो। ये आंसर आपके पास में हो सकता है। अब R one minus R two जब पूछेगा तो कितना होगा, तो R one minus R two जब भी पूछेगा तो देखो कैसे होगा, ये भी डिफरेंस है, तो डिफरेंस में क्या होता है, एब्सोल्यूट एरर का समेशन हो जाता है। तो ये हंड्रेड माइनस फिफ्टी तो है ही, ठीक है, और प्लस माइनस में सिंपली इसका एब्सोल्यूट एरर सम हो जाएगा, मतलब फाइव हो जाएगा, मतलब this answer is fifty plus minus five. हाँ, इसको परसेंटेज में लिखना है तो क्या कर सकते हैं, fifty plus minus five is what percent of fifty, तो हम ऐसा कर देंगे, ये परसेंटेज में आ जाएगा। तो ये ऐसा कर सकते हैं फिफ्टी प्लस टेन, टेन परसेंट जो है ये हो गया, ठीक है। तो टेन परसेंट ऐसे हम लिख सकते हैं। उसी तरह से अब आ गया R one into R two. जब R one into R two आप लिखने जाओगे तो आपको पता है कि यहाँ पे, यहाँ पे हम हंड्रेड इंटू फिफ्टी तो ये हो जाएगा, लेकिन प्लस माइनस जो यहाँ पे हम लिख पाते हैं जब भी मल्टीप्लिकेशन होता है तो उसका जो रिलेटिव एरर है वो सम हो जाता है। तो ये कितना हो जाएगा, सिक्स परसेंट। यहाँ पे हम सिंपली लिख देंगे सिक्स परसेंट। हाँ, अब वो दूसरी बात है कि इसको दूसरा फॉर्मेट में लिखना है तो ये हो जाएगा फाइव थाउजेंड और plus minus six percent of five thousand, six percent of five thousand कैसे लिखेंगे, six by hundred into five thousand, ठीक है। तो ये, अ, इतना हो जाएगा फाइव थाउजेंड प्लस माइनस तीन सौ, ठीक है, ऐसे लिख सकते हैं। सिमिलरली अब यदि हमें R one by R two लिखने को कहा है तो ये डिवीजन में है, तो R one by R two जब हम लिखेंगे तो ये तो हंड्रेड बाई फिफ्टी हो गया, लेकिन प्लस माइनस में क्या होगा इसमें, चूंकि ये डिवीजन में है तो इसका जो क्या है रिलेटिव एरर है वो सम हो जाएगा, तो प्लस माइनस सिक्स परसेंट हम इसको लिख सकते हैं, जिसका आंसर कितना हो जाएगा टू और प्लस माइनस सिक्स परसेंट। हाँ, इसको दूसरे फॉर्मेट में लिख सकते हैं, टू और प्लस माइनस सिक्स परसेंट किसका है, दो का, तो दो का सिक्स परसेंट कितना हो जाएगा, ये, अब इसको जो भी ये ट्वेल्व बाई हंड्रेड, ठीक है, ट्वेल्व बाई हंड्रेड मतलब कितना हो जाएगा, Two plus minus zero point one two, zero point ऐसा लिख सकते हैं, ठीक है, या सिक्स परसेंट ऐसा लिख सकते हैं। तो ये आंसर हो गया। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं फिफ्थ कर रहा हूँ। ये फिफ्थ का, फिफ्थ आपको, अ, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एक बनाना है कि इसमें find equivalent resistance, find equivalent resistance if they are, they are connected in parallel. ये अपने आप में कनेक्टेड इन पैरेलल। यदि मैंने कहा कि ये पैरेलल में कनेक्टेड है तब आप रेसिस्टेंस को निकालो। ये अपने आप में बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, इसको समझना ध्यान से। मैं इसका शॉर्टकट भी बताऊंगा, पहले ध्यान से समझना। अब बताओ, यदि आर इक्विवेलेंट में लिखता तो R equivalent is what, R one into R two upon R one plus R two, इतना है। जब R equivalent R one into R two upon R one plus R two है तो दिक्कत इसमें ये हो गया कि इसमें मल्टीप्लिकेशन भी है, डिवीजन भी है, समेशन भी है। एक तरह से कह सकते हो जितना भी आपने यहाँ पे निकाला है सबका एक तरह से मिक्सचर सा आ गया इसमें, है ना, मिक्सचर सा एक तरह से यहाँ पे आ गया। तो इसीलिए आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे चीज़ों को अच्छे से सॉल्व करना पड़ेगा, इसका एक अलग रास्ता निकालना पड़ेगा। हम शॉर्ट ट्रिक भी अपनाएंगे, पहले इसका हम वो रास्ता देख लेते हैं कि इसका ऐसे यदि मिक्स फॉर्मेट रहे तो हम कैसे सॉल्व करेंगे, उसको देख लेते हैं। उसके लिए हम नए पेज पे चलते हैं। आपको पता है कि ये कहीं ना कहीं ये एक्सप्रेशन से आया है, one by R equivalent equal to one by R one plus one by R two, parallel में जो रहता है उसका ये चीज़ होता है। अब यदि इसमें हम पार्शियली डिफ्रेंशिएट करें, इसको पार्शियली डिफ्रेंशिएट हमें, हमें इसे करना है, पार्शियल डिफ्रेंशिएशन करना है, तो डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो वन बाई आर इक्विवेलेंट का minus one by R equivalent का स्क्वायर हो जाएगा और इन टू हम यहाँ पे डेल आर इक्विवेलेंट ऐसे लिख सकते हैं। ये पार्शियल डिफ्रेंशिएशन हो जाएगा। ये वहाँ से आया है। आप थोड़ा सा भी आप देखोगे, यदि सपोज करो कि x to the power minus one है, इसको डिफ्रेंशिएट करना रहता है तो माइनस वन यहाँ पे आ जाता है और x to the power minus one minus one आ जाता है, ठीक है। और यहाँ पे हम dx ऐसे लिख सकते हैं, dx जिसके रिस्पेक्ट में हमने, अ, उसे डिफ्रेंशिएट किया है, dx बाई जो भी dx बाई dt और समथिंग ऐसे लिख सकते हैं। तो ये minus one by x square हो जाता है, तो वही यहाँ पे हुआ है, ठीक है। अब इस इधर साइड में देखेंगे तो उसी तरह से क्या हो जाएगा, minus one by R one का स्क्वायर और डेल आर वन, और ये, ये भी हो जाएगा minus one by R two का स्क्वायर और डेल आर टू।
अब यहाँ पे थोड़ा सा एडजस्टमेंट करें तो ये चीज़ माइनस वन, माइनस को सब जगह से कॉमन लेके हटा देते हैं, माइनस को कॉमन लेके हटा देते हैं, ठीक है। ये वन बाई आर इक्विवेलेंट यहाँ पे रहेगा और इसको del R equivalent upon R equivalent लिख सकते हैं, बराबर। उसी तरह से वन बाई आर वन रहेगा, del R one by R one लिख सकते हैं और plus, one by R two यहाँ पे रहेगा, del R two by R two लिख सकते हैं। अब आर इक्विवेलेंट को यहाँ पे रखते हैं तो ये चीज़ हो जाएगा del R equivalent upon R equivalent is equal to यहाँ पे R equivalent upon R one और into del R one by R one plus R equivalent upon R two del R two by R two. यदि सही से देखें जो रिजल्टेंट में रिलेटिव एरर है, अब आर इक्विवेलेंट कितना होगा, यहाँ पे R one into R two upon R one plus R two, तो यहाँ से आर वन और आर वन कैंसिल हो जाएगा, तो ये चीज़ यहाँ पे बच जाएगा R two upon R one plus R two times of del R one by R one. दूसरा उसी तरह से यदि आप सॉल्व करोगे तो वहाँ से आर टू कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ पे ऊपर R one upon R one plus R two times of del R two by R two. ये बनेगा हमारे इक्विवेलेंट में, जो इक्विवेलेंट जो हमारे पास में आया है इस इक्विवेलेंट का एरर। अब आप सोचो जो डेटा आपको गिवन है उस डेटा के अनुसार से, जो डेटा आपको यहाँ पे गिवन है उस डेटा के अनुसार से यदि हम बनाए तो हमें क्या करना पड़ेगा उसको देखते हैं। जैसे ये डेटा हमारे पास में ऐसा दिया गया था, ठीक है, ये डेटा जो हमारे पास में दिया गया था इसको मुझे इससे पहले वाले में लाना था, इसको क्या किया जा सकता है कि पहले में चला जाए, नेक्स्ट में ये आ गया, चलो छोड़ो वहीं पे हम देखेंगे, डेटा को यहाँ पे लिख देते हैं। जो पहला पोर्शन हमारे पास में था इसको हटा देते हैं, यहाँ पे जस्ट डेटा लिख देते हैं ताकि हमारे पास आसानी हो जाए। आर वन जो है वो कितना है, hundred plus minus four percent, fifty plus minus two percent, hundred plus minus four percent और आर टू जो है वो fifty plus minus two percent I think, हाँ टू परसेंट, ठीक है, ये है। और इसका जब हमने यहाँ पर रखा था तो ये हंड्रेड प्लस माइनस फोर आ गया था और ये हो गया था फिफ्टी प्लस माइनस वन, ठीक है। अब यहाँ पे कैलकुलेट करते हैं, तो जो यहाँ पे कैलकुलेशन होगा उसके अनुसार से यदि इसको हम सॉल्व करेंगे तो R two by R one plus R two, R two है is fifty upon one fifty times of del R one by R one percentage में क्या दिया गया है, फोर परसेंट है, ये फोर परसेंट, फिर plus R one by R one मतलब हंड्रेड बाई वन फिफ्टी और प्लस माइनस ये जो है कितना परसेंट में है, टू परसेंट में है। तो आंसर जो ये हो जाएगा फोर बाई थ्री परसेंट अब प्लस इसको यदि देखोगे तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा फोर बाई थ्री परसेंट, ये भी फोर बाई थ्री परसेंट हो गया, तो ये हो गया eight by three percent, eight by three percent ऐसे आ गया, किसमें, del R upon R equivalent. तो इसीलिए अब ये, अब यदि आपने सपोज करो कि आर इक्विवेलेंट लिखा तो ये पहला है R one into R two upon R one plus R two होता है, तो इसको कैलकुलेट करके रख लोगे और प्लस माइनस जो यहाँ पे एरर है ये लिखेंगे। तो कैलकुलेट करेंगे तो ये हो जाएगा hundred into fifty upon hundred plus fifty मतलब हंड्रेड फिफ्टी, ये थ्री और प्लस माइनस ये एट बाई थ्री परसेंट होगा। मतलब ये चीज़ आपके पास में आ जाएगा, अ, हंड्रेड बाई थ्री यदि हम यहाँ पे करते हैं तो कितना हो जाएगा, हंड्रेड बाई थ्री लगभग जो भी है ये हंड्रेड बाई थ्री इसका इक्विवेलेंट आ गया और प्लस माइनस में एट बाई थ्री परसेंट इसका क्या हो गया, आंसर आ गया आर इक्विवेलेंट में। दिस इज द आंसर, ठीक है। तो अब आप देखो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आपको कितना पापड़ बेलना पड़ा है। जस्ट इस यदि हमने उसको पैरेलल में दे दिया जहाँ पे मिक्स, मिक्स के फॉर्मेट में ऐसा है तो आपको एक अच्छा खासा डिफ्रेंशिएशन का पाथ अपनाते हुए यहाँ पे सॉल्व करना पड़ा, वो hundred by three plus minus eight by three percent आया, ठीक है। यदि कैलकुलेशन मिस्टेक नहीं है तो बहुत सही, ठीक है, और ठीक है, ठीक है, इतना है। अब इसका एक शॉर्ट ट्रिक बनाने की कोशिश करते हैं, ठीक है। इस शॉर्ट ट्रिक को बनाने में जैसे जो आर इक्विवेलेंट का पूछा गया है, देखते हैं मेथड सेकेंड से शॉर्ट ट्रिक से कैसे ये बन पाता है। तो जैसे आर इक्विवेलेंट जो यहाँ पे दिया गया था वो दिया गया था R one into R two upon R one plus R two, ठीक है। अब बताओ R one into R two को हमने एक क्वेश्चंस में पहले ही बना रखा है। देखोगे R one into R two percentage में यदि देखोगे तो ये कितना आया है, five thousand plus minus six percent. तो आप कह सकते हो कि ये five thousand plus minus six percent है, ये है फाइव थाउजेंड plus minus six percent. और R one plus R two को देखोगे तो वो भी हमने बना रखा है, R one plus R two को बना रखा है जो one fifty plus minus ten by three percent है, one fifty plus minus ten by three percent है, one fifty plus minus ten by three percent है, ठीक है। तो आ, हम ऐसा इसमें कर सकते हैं कि यदि हम शॉर्ट ट्रिक बनाने की इसमें कोशिश करें तो ये चीज़ हमारे पास में 5000 अपॉन 150 ऐसे आया है, ठीक है, ये हंड्रेड बाई थ्री है और प्लस माइनस आप देखो यदि सिक्स में से मैं टेन बाई थ्री को माइनस करके ऐसा लिख दूं तो ये चीज़ hundred by three plus minus eighteen minus ten by three percent, और आप ऐसा कह सकते हो कि ये hundred by three plus minus eight by three percent हो गया है। जो आंसर पीछे आया था वो आंसर हमें मिल रहा है, है ना। देखो ये hundred by three plus minus eight by three percent जो था वो हमें आंसर यहाँ पे मिल रहा है। तो एक तरह से आपने इस शॉर्ट ट्रिक के फॉर्मेट में यहाँ पर भी परसेंटेज में चाहिए, यहाँ पर भी परसेंटेज में चाहिए, और ये करने के बाद में आपको इन दोनों परसेंटेज को माइनस कर देना है तो क्या होगा, वो आंसर आ सकता है एक ऐसा। लेकिन मेरा राय रहेगा कि हमेशा आप क्या करो, इस फॉर्मेट में चलो। यदि कोई भी इस तरह का एक्सप्रेशन आ जाए जो आपको प्लस माइनस और मल्टीप्लिकेशन से अलग लगता है, कोई भी, कोई भी चीज़ आपके पास में आ जाए जो सिंपल प्लस या माइनस या सिंपल मल्टीप्लिकेशन या डिवीजन से अलग आ जाए, तो आप क्या करो, उसको सिंपली आप उसको, जैसे ऐसा आ गया मिक्सचर जहाँ पर भी दिखे आप उसको इस मेथड से बनाओ तो कहीं पे सॉल्यूशन में दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। तो ये क्वेश्चन मेरे ख्याल से आपने बहुत अच्छे से देख लिया होगा। कुछ क्वेश्चंस और हम करेंगे यहाँ पे, ठीक है। कुछ क्वेश्चन में मेन अब हमें थोड़ा सा थ्योरेटिकल पार्ट पे भी चलना है, एरर के थ्योरेटिकल पार्ट पे भी चलना है, लेकिन स्टिल हम कुछ क्वेश्चंस और कर लेते हैं, ठीक है, और उससे हमें फ़ायदा हो जाएगा। एक आपके लिए भी क्वेश्चन मैं छोड़ देता हूँ, ठीक है। एक क्वेश्चन तो आप एच डब्ल्यू कमेंट में आप लिखोगे, लेट्स से कि आर वन का वैल्यू है hundred plus minus six ohm और आर टू का वैल्यू है fifty plus minus two ohm, ठीक है, इतना है। तो आप यहाँ पे ये सब चीज़ निकालोगे, R one plus R two का वैल्यू क्या होगा, दूसरा में निकालोगे R one minus R two का वैल्यू क्या होगा, तीसरा में निकालोगे R one into R two का वैल्यू क्या होगा, और चौथा में निकालोगे R one by R two का वैल्यू क्या होगा, ठीक है। ये सब निकाल के हमें कमेंट में बताओगे, सिंपल है।
इसको बस आप परसेंटेज में, अ, कन्वर्ट करोगे तो ऑब्वियस सी बात है कि 6 is what percent of 100, तो 6, अ, यही हो जाएगा। तो इसका और वाला स्टेटमेंट सीधे 100 प्लस माइनस 6% ही होगा। और इसका और वाला स्टेटमेंट देखोगे तो 50 प्लस माइनस 2 is what percent of 50, तो 2 बाई फिफ्टी इंटू हंड्रेड परसेंट ऐसा लिखेंगे तो ये हो जाएगा कितना, 4%। तो ये 50 प्लस माइनस 4% हो गया। तो अब सिंपल है, आप इसको, अ, अभी भी बता सकते हो, लेकिन मैं चाहूँगा कि आप कमेंट में इसको आंसर करें तो बहुत बढ़िया रहेगा। R one plus R two में क्या होता है, एब्सोल्यूट चीज़ जुड़ जाता है, डिफरेंस में भी एब्सोल्यूट जुड़ जाएगा। और जब आपने क्या करेंगे, जब हम उसमें R one into R two करेंगे तो जो परसेंटेज वाला पोर्शन है वो ऐड हो जाएगा simply R one into R two और R one plus R two में। तो ये सिंपल है, आप बना लोगे, ठीक है। तो <clears throat> ये चीज़ आप बनाओगे। मैं कुछ क्वेश्चंस और भी आपको, अ, बताता हूँ थोड़ा सा वेरिएशंस के लिए, ठीक है। और जो शॉर्ट ट्रिक हमने बताया था उस शॉर्ट ट्रिक को भी आप अप्लाई करने की एक, एक यहाँ पे भी दे देता हूँ, यहाँ पर भी आप एक तीस पाँचवा क्वेश्चन भी बनाना जिसमें R one into R two upon R one plus R two क्या होगा, ठीक है। इसको शॉर्ट ट्रिक से बनाने की कोशिश करना जो मैंने आपको समझाया था, तो शॉर्ट ट्रिक से भी ये चीज़ क्या हो जाएगा, सॉल्व हो जाएगा, क्योंकि R one into R two आप यहाँ पे बना रखे होंगे, R one plus R two यहाँ पे बना रखे होंगे, बस इसका परसेंटेज में कन्वर्ट करके आप रखोगे तो सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। तो आप इसको सॉल्व करके मुझे कमेंट में बताओगे और मैं वेट करूँगा कि देखते हैं कितने लोग इसका आंसर कर पाते हैं, ठीक है। एक क्वेश्चन थोड़ा सा लैंग्वेज में डिफरेंट है, आ, मैं आपको बताता हूँ, जो लैंग्वेज वाइज थोड़ा सा, आ, आपको वो करना पड़ेगा, एडॉप्ट करना पड़ेगा। तो जैसे सपोज करो कि हमारे पास में एक क्वेश्चन दिया हुआ है, क्या हो गया इसको, एक क्वेश्चन है हमारे पास में, लेट से ऐसा कह दिया गया, the input, input of a electrical machine, electrical machine, input of a electrical machine is given, is given as, input हमने दे दिया 6500 प्लस माइनस 3% किसी मशीन में, एक इलेक्ट्रिकल मशीन में, comma output is given as, given as 5000 plus minus 2%, ठीक है। तो इसमें कह रहा है कि फाइंड, यदि ऐसा दिया हुआ है तो find the loss of the machine, machine का लॉस आपको निकालना है पहले में, ठीक है, और दूसरा में find the efficiency, find the efficiency, यहाँ पे जस्ट आपको थोड़ा सा एडिशनल नॉलेज चेक करने के लिए इसमें है। तो एक बात बताइए, यदि पहले क्वेश्चन को सॉल्व करने में आते हैं तो जो लॉसेज होता है, लॉसेज क्या होता है? Losses is nothing but input minus output. जो आपने इनपुट दिया है उसमें से आउटपुट को माइनस कर दो, वो लॉस हो गया। अक्सर एक कोई मशीन है, आपने यहाँ पे इनपुट दिया है, ठीक है, और यहाँ पे आउटपुट मिला है सपोज करो, तो डेफिनेटली बीच में लॉस हुआ होगा, है ना। तो बीच में जो ये लॉस हुआ होगा, इस लॉस को निकालना है तो कितना लॉस हुआ होगा? इनपुट जितना आपने दिया और आउटपुट का डिफरेंस जो है वही तो लॉस में चला गया है। तो इनपुट माइनस आउटपुट करना है। आपको इनपुट भी गिवन है, आउटपुट भी गिवन है। इनपुट आपको कितना गिवन है, है ना, ये देखो इतना इनपुट गिवन है 6500 प्लस माइनस थ्री परसेंट, और माइनस करना है आपको कितना, 5000 प्लस माइनस टू परसेंट। अब आपको पता है कि यहाँ पे परसेंटेज जो रिलेटिव एरर दिया गया है वो काम नहीं आएगा क्योंकि डिफरेंस निकाल रहे हैं, तो इसलिए इसको प्रेजेंट ऐसे कर ले तो बहुत अच्छा रहेगा। इतना plus minus three percent of what, three percent of six five zero zero, ऐसा कर ले तो ज़्यादा बढ़िया रहेगा। माइनस फिर five thousand plus minus two percent of what, five thousand, ये कर ले तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो यहाँ पे सिंपली ये और ये माइनस में चला जाएगा, तो six five zero zero minus five thousand, और जो प्लस माइनस में होगा वो ये दोनों ऐड हो जाएंगे। तो ऐड हो जाएंगे तो पहले इसको हम ये कर देते हैं थ्री इंटू सिक्सटी फाइव अब प्लस यदि हम देखेंगे तो टू इंटू फिफ्टी ये ऐड हो जाएंगे। तो हम इसको लिख सकते हैं कितना हो जाएगा, one five zero zero plus minus, इसको आप ऐड करके बना लो, हम्म, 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 सौ, तो ये हो जाएगा। इसको आंसर लिखोगे तो पंद्रह सौ और प्लस माइनस ये कितना हो जाएगा टू नाइन्टी फाइव, ठीक है। तो ये हमारे पास में लॉसेज हो गया, ठीक है। हाँ, इसको परसेंटेज में रिप्रेजेंट कर सकते हैं, वो हमारी दूसरी बात है। तो इसको परसेंटेज में कैसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं, फिफ्टीन हंड्रेड और plus minus two ninety five is what percent of fifteen hundred, तो ऐसे कर देंगे तो हो जाएगा। तो इसको परसेंटेज में रखोगे तो क्या हो जाएगा, टू नाइन्टी फाइव बाई फिफ्टीन, जो भी आता है नाइनटीन पॉइंट समथिंग के आसपास आएगा, ये परसेंटेज में यहाँ पे एरर हो गया। तो ये लगभग जो आंसर आ जाएगा वो fifteen hundred plus minus nineteen point six six कुछ परसेंट ऐसे करके फॉर्मेट में आ जाएगा, आप लिख सकते हो। तो पहला क्वेश्चन का आंसर हो गया। नेक्स्ट में है एफिशिएंसी। अब एफिशिएंसी क्या होता है, नेक्स्ट में हमारा है एफिशिएंसी। एफिशिएंसी क्या होता है? एफिशिएंसी जो होता है वो आउटपुट अपॉन इनपुट होता है। तो आपको पता ही है कि इसमें आउटपुट कितना है, 5000 प्लस माइनस 2% और इनपुट कितना है 6500 प्लस माइनस 3%। तो अब बताओ, यदि हमारे पास में ये चीज़ दे दिया कि एफिशिएंसी इसमें है तो हमें, हमें ये तो पता ही रहता है कि जब भी डिवीजन का फॉर्मेट होता है तो उसमें रिलेटिव एरर ऐड हो जाते हैं। तो ये 5000 अपॉन सिक्स फाइव इतना, ये 5000 अपॉन 6500 और प्लस माइनस यहाँ पे सिंपली 2 प्लस 3, अ, पूरा परसेंट में ऐसे आ जाएगा, अ, रिलेटिव एरर। तो ये दोनों से ये दोनों गया, 5 से ऐसे, तो ये ten by thirteen plus minus five percent, ये इसकी एफिशिएंसी हो गई, ठीक है। तो इस तरह से आप चीज़ों को लिख सकते हो कि कितना कैसे कैसे क्या आता रहेगा आपका आंसर। तो ये डिफरेंट फॉर्मेट में जस्ट, अ, कॉन्सेप्ट को मिक्स किया जा रहा है कि, अ, जब डिफरेंट कॉन्सेप्ट को हम मिक्स करें, जो मशीन का थोड़ा सा आपको पता है तो उसको उसके कॉन्सेप्ट को मिक्स करके यहाँ पे आंसर पूछ दिया, इस तरह से ये क्वेश्चंस में है। तो कुछ एडिशनल क्वेश्चन हम और करते हैं ताकि आपका लेवल अप हो जाए, ठीक है। तो चलो एक क्वेश्चन, एक दो क्वेश्चन और करते हैं जिसमें डिफरेंट कॉन्सेप्ट मिक्स होगा और उस कॉन्सेप्ट को मिक्स करके चीज़ों को बताया जाएगा। जैसे सपोज करो कि हमारे पास तीन रेसिस्टर दिए हुए हैं, आर वन दिया हुआ है 50 प्लस माइनस टू परसेंट, आर टू दिया हुआ है thirty seven plus minus two percent, ठीक है, और आर थ्री दिया गया है, ये तीन रेसिस्टेंस दिया गया है, आर थ्री दिया गया है seventy five plus minus two percent. और यहाँ पे आपको बनाना है कि, अ, इक्विवेलेंट निकालना है जब वो सीरीज में है और जब वो पैरेलल में है। तो find equivalent resistance, find equivalent resistance if first में they are connected in series, यदि वो सीरीज में कनेक्टेड है, और सेकेंड में obviously they are connected in parallel, यदि पैरेलल में कनेक्टेड है तो क्या होगा। तो ये दोनों चीज़ को हमें क्या करना है, बनाना है। तो सीरीज से तो आसान कुछ होगा ही नहीं, यदि सीरीज के लिए निकालने के लिए कहा तो आर इक्विवेलेंट जो होता है वो सिंपली सभी इसका समेशन हो जाता है, ठीक है। अब ध्यान रहे जब हम समेशन करते हैं तो एब्सोल्यूट एरर की जरूरत होता है, तो इन सब चीज़ का प्रेजेंटेशन बदल दे तो अच्छा रहेगा, तो मतलब प्रेजेंटेशन बदल के भी रखे तो ठीक रहेगा। तो जैसे यहाँ पे 50 प्लस माइनस 2 है तो इसको 50 और प्लस माइनस 2% ऑफ 50 कितना हो जाएगा, 2% ऑफ 50 मतलब two by hundred into fifty कितना हो जाएगा, 1। क्लियर। तो ये चीज़ हो गया आपका 50 प्लस माइनस 1, ठीक है। दूसरा ये हो गया 37 और प्लस माइनस 2% ऑफ 37, two by hundred into thirty seven, ठीक है। जो भी ये एक वैल्यू आएगा उसको हम लिख सकते हैं जितना भी आएगा, ठीक है। और उसके बाद 75 plus minus 2% of 75, 2% of 75 इतना हो जाएगा।
तो ये हो जाएगा 75 प्लस माइनस 1.5, ये लगभग 37, अ, और कितना हो जाएगा देखो 37 प्लस माइनस ये इतना इंटू 37 इंटू टू बाई हंड्रेड है, ये, अ, कम ही आएगा, 0.74 के आसपास आएगा, मेरे नोट में ये कैलकुलेशन है, तो इतना लगभग है। तो देखो जब हम सम कर रहे हैं तो सम में क्या होता है, उसका एब्सोल्यूट एरर सम हो जाता है। तो सिंपली तो पहले तो इसका समेशन निकाल दो, तो ये हो गया 50 प्लस 37 प्लस 75 और प्लस माइनस में सिंपली सबका क्या करेंगे, उसका जो एक्चुअल एरर है 1 प्लस 0.74 प्लस 1.5, दैट्स ऑल। तो कितना हो गया बताओ, ये लगभग सबको जोड़ोगे तो 162 के पास आ जाएगा और प्लस माइनस ये 3.24 के आसपास आ गया। तो इसको परसेंटेज में बदल सकते हैं, तो ये क्या हो गया 162 प्लस माइनस 3.24 is what percent of 162, ये परसेंट, ठीक है। तो इसका आंसर भी हम लिख सकते हैं, ये लगभग 2% के आसपास आ जाएगा, आप देखोगे तो लगभग 2% के आसपास आ जाएगा, ठीक है। तो 162 प्लस माइनस 2% हो गया। तो एक चीज़ आपने पहला तो निकाल लिया, लेकिन जब आप सेकंड निकालने जाओगे तो आपको अगेन आपको कौन सा मेथड अपनाना पड़ेगा सेकंड के लिए, जब, अ, पैरेलल में है तो वन बाई आर इक्विवेलेंट ऐसे करके, ठीक है। तो सेकंड क्वेश्चंस को मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ। सेकेंड क्वेश्चन जब आप बनाने जाओगे तो आर इक्विवेलेंट सबसे पहले निकाल लो। आर इक्विवेलेंट कैसे निकालोगे, वन बाई आर इक्विवेलेंट बराबर one by R one plus one by R two plus one by R three, ठीक है। अब इसको पहले निकाल के कैलकुलेट करके एब्सोल्यूट कर लो, ठीक है। तो ये one by fifty plus one by thirty seven plus one by seventy five, ये वन बाई आर इक्विवेलेंट बराबर इतना। अब इसको सॉल्व करके यहाँ से आप सबसे पहले क्या निकालोगे, आर इक्विवेलेंट, आर इक्विवेलेंट बराबर यहाँ पे जो भी एक वैल्यू आ जाएगा, लेट से ए, ऐसे आप निकाल के यहाँ पे रख दिए। वो कैसे, पहले इसको एलसीएम लोगे, फिर ऐसे सम करके ये सब सारे चीज़ सॉल्व कर लोगे, ठीक है। ये पहला पार्ट हो जाएगा। जैसे ही आर इक्विवेलेंट आ गया तो अब उसमें हम रिलेटिव एरर निकाल सकते हैं, ठीक है। और हमें पता है कि यदि हमें रिलेटिव एरर निकालना है तो हमें क्या करना पड़ेगा। तो यहाँ पे जो del R equivalent upon R equivalent जो आएगा वो कितना आएगा, R equivalent by R one del R one by R one plus R equivalent by R two del R two by R two plus R equivalent by R three और del R three by R three, ऐसा आएगा। तो इस चीज़ को सॉल्व करने के लिए आर इक्विवेलेंट आप निकाल चुके हो, जैसे ए कहा, ठीक है। आर वन आपको मालूम है, यहाँ पे जैसे देखोगे तो आर वन आपको मालूम है फिफ्टी, तो आर वन मालूम है फिफ्टी इंटू यदि हम del R one by R one देखें तो परसेंटेज में हमें ये चीज़ मालूम था, del R one by R one कितना है, टू परसेंट है। तो ये सिंपली क्या हो गया, टू, टू ऐसा हो गया, ये परसेंट में आ गया। तो ए जैसी कैलकुलेट आ गया तो आप यहाँ पे कैलकुलेट कर लोगे। फिर प्लस आर उस तरह से ए वहाँ पे कैलकुलेट किए पीछे, आर टू यहाँ पे गिवन है, आर टू कितना गिवन है, थर्टी सेवन गिवन है और परसेंटेज में टू परसेंट है, तो थर्टी सेवन यहाँ पे गिवन है, तो ये हो गया आपके पास में थर्टी सेवन और ये कितना है, टू परसेंट। तो आप जैसे ही ए आएगा तो ये पूरा परसेंट में कैलकुलेशन हो जाएगा। प्लस यहाँ पे आर इक्विवेलेंट यहाँ पे ए दिया हुआ है और आर थ्री जो दे रखा है, आर थ्री कितना दे रखा है, सेवेंटी फाइव दे रखा है, टू परसेंट वो भी है तो सेवेंटी फाइव है और टू परसेंट यहाँ पे रखेंगे तो ये सेवेंटी फाइव है और ये भी आपका टू परसेंट है। तो जैसे ही ये कैलकुलेट कर लोगे तो टू परसेंट इसमें कॉमन ऐसे आप, आप यहाँ पे सेम चीज़ आ जाएगा कि, अ, ए टू ए टू ए, अ, कर सकते हो, two A into one by fifty plus one by thirty seven plus one by seventy five, ये टू ए इंटू इतना ये परसेंट हमारे पास में आ जाएगा। और यदि देखोगे तो यहाँ पे यदि कैलकुलेट हमने जो किया है वो वन बाई इतना, वन बाई इतना, वन बाई इतना को हम कह सकते हैं वन बाई ए। देखो आर इक्विवेलेंट यहाँ पे आर इक्विवेलेंट को ए माना है तो वन बाई ए कह सकते हैं। तो यदि आप कैलकुलेट करोगे तो ये वन बाई ए हो जाएगा, तो ये two into A into one by A आ गया, ए से ए कैंसिल होके ये एक्चुअली में टू परसेंट आ जाएगा। ठीक है, तो आपको जो टू परसेंट यहाँ पे ये चीज़ आ गया, इसका रिलेटिव एरर आ गया, तो आर इक्विवेलेंट को जो लिखोगे वो कितना लिखोगे, ए जो भी ये सॉल्व करके आएगा और प्लस माइनस टू परसेंट ऐसे करके लिख दोगे तो क्या होगा, आंसर मिल जाएगा। ठीक है, तो इस क्वेश्चन में आपको ये चीज़ पता चल गया कि हम कैसे यदि ये पैरेलल में होता तो। एक बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पे ऑब्जर्वेशन भी आ गया, क्या आ गया कि इन सभी उसमें परसेंटेज एरर सेम था, two percent, two percent, two percent, two percent, और हमने उसे पैरेलल में जोड़ा है। तो देखा कि लास्ट में जो हमारे पास में आंसर आया है वो टू परसेंट आया है। ठीक है, इसको ऑब्जर्व करो। दूसरा, यदि हम उसको सीरीज में जोड़े हैं तो भी कितना आया है परसेंटेज में, टू परसेंट आया है। तो इसको क्या हम नोट करके लिख सकते हैं कि यदि हमारे पास में सपोज करो कि बहुत सारे रेसिस्टेंस है, उसको सीरीज या पैरेलल में जोड़ना है, तो उसका जो रिलेटिव एरर आएगा लास्ट में वो जस्ट टू परसेंट ही रह जाएगा। तो इसको हम नोट कर लेते हैं। ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट ऑब्जर्वेशन है, तो इस इंपॉर्टेंट ऑब्जर्वेशन को हम यहाँ पे नोट कर लेते हैं। ठीक है, ऑब्जर्वेशन को नोट कर लेते हैं। नोट कर क्या कर लेते हैं, हमारे साथ आप लिख लो कि if n different resistor, different resistor are having, having same percentage, same percentage limiting error, same percentage limiting error, percentage limiting error same है, ठीक है, लेट्स से एक्स परसेंट है, सभी में एक्स परसेंट है, कॉमा व्हेन, जब they are added, they are added in series, they are added in series, the percentage error will be what? They are added in series, their percentage limiting error will be same. Same मतलब x percent. कहने का मतलब सपोज करो कि आपको R one plus minus x percent दे रखा है, R two plus minus x percent दे रखा है और R three plus minus x percent दे रखा है, ठीक है, ऐसे करके पूरा दे रखा है। यदि आप उसमें आर इक्विवेलेंट जोड़ोगे तो सिंपल आप R one plus R two plus R three plus ऐसे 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 करके क्या कर दोगे, पूरा सब चीज़ को ऐड कर दोगे और plus minus simple x percent लिख दोगे। इवन इतना ही नहीं, यदि हमने वन बाई आर इक्विवेलेंट बराबर one by R one plus one by R two ऐसा करते करते एन को जोड़ा, तो यहाँ से आर इक्विवेलेंट को क्या लिख सकते हैं, वन अपॉन ये one by R one plus one by R two plus one by R three ऐसे करके पैरेलल निकाल के और इसमें प्लस माइनस वही एक्स परसेंट ही रहेगा। तो इसमें भी हम ऐसे लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ ऑब्जर्वेशन आपने इसको जस्ट पहले उसके अनुसार से निकाला, यहाँ पर भी टू परसेंट था और यहाँ पर भी टू परसेंट था, ठीक है। तो ये इन जनरल आपके लिए वैलिड हो जाएगा, इसलिए मैंने यहाँ पे कैलकुलेट ना करके जनरलाइज लेके यहाँ पे आपको सॉल्व करके बताया था कि किस तरह से वो ए कैंसिल हो रहा है और वो टू परसेंट ही रह जा रहा है यदि परसेंटेज के पॉइंट ऑफ व्यू से हम देखें तो, ठीक है, क्लियर। चलो, तो यहाँ पे एक, अ, लेवल अप हो गया, जो भी चीज़ हम अभी पढ़ रहे थे उसका लेवल अप हो गया। कुछ क्वेश्चंस मैं, अ, और आपको बताता हूँ। सपोज करो कि एक प्रैक्टिकल एप्लीकेशन थोड़ा सा और मैं यहाँ पे ला रहा हूँ। जैसे सपोज करो कि हमारे पास में एक ब्रिज है, व्हीटस्टोन ब्रिज का सबने देखा होगा, नाम सुना होगा, नहीं सुना होगा तो इसका चैप्टर भी आएगा, बट इतना तो हम श्योर शॉट जानते हैं, इसलिए हम इसको आपके सामने प्रेजेंट कर रहे हैं। यहाँ पे, यहाँ के बीच में एक गैल्वेनोमीटर होता है, चार आर्म्स होते हैं, ये पहला आर वन है, दूसरा आर थ्री है, ये are to है और ये आर फोर है, ठीक है। बाकी दो आर्म्स के बीच में पावर सप्लाई होता है, वोल्टेज सप्लाई हम करते हैं, और इसमें कोई तीन चीज़ अननोन होता है, दो, दो नोन होता है, एक एडजस्टेबल होता है और एक अननोन होता है। तो माना कि इसमें आर फोर जो है वो अननोन है और आर वन are to ये सब चीज़ दे रखा है। जैसे आर वन दे रखा है लेट्स से five hundred plus minus five percent, आर थ्री दे, दे रखा है two hundred plus minus five percent, ठीक है, और, अ, आर टू दे रखा है, आर टू दे रखा है thousand plus minus five percent, ये गिवन है, और आर फोर पूछ रहा है। तो एक्चुअली क्या होता है, व्हीट स्टोन ब्रिज का एक ये इंपॉर्टेंट वो चीज़ है कि, अ, इसमें यदि आर वन आर फोर को मल्टीप्लाई करो, मतलब ये क्रॉस में यदि मल्टीप्लिकेशन ऐसे किया जाए तो बराबर होना चाहिए, आर वन आर फोर का मल्टीप्लिकेशन आर टू आर थ्री के बराबर होना चाहिए एट बैलेंस, ठीक है। ब्रिज जब बैलेंस होता है तो ये चीज़ होता है, तो बैलेंस करके ही हम ये चीज़ निकालते हैं। इसके बारे में डिटेल हम आगे पढ़ेंगे, लेकिन थोड़ा सा आपको मालूम होना चाहिए, ये बहुत ज़्यादा यूज होता है और हम बेसिक इलेवन ट्वेल्व में भी पढ़ते हैं, इसलिए इसका क्वेश्चन आ गया, ठीक है। तो यहाँ से आर फोर जो अननोन है, this is nothing but R two R three upon R one आ गया। तो सिंपल इसका आंसर कितना लिखेंगे, R two R three, R two कितना है थाउजेंड इंटू आर थ्री कितना है टू हंड्रेड अपॉन आर वन कितना है फाइव हंड्रेड, इतना हो गया। लेकिन प्लस माइनस इसमें क्या लिखेंगे, तो प्लस माइनस आपको यहाँ पे दिख रहा है कि ये मल्टीप्लिकेशन या डिवीजन में है, तो उसका जो रिलेटिव एरर है वो रिलेटिव एरर इसका क्या हो जाएगा, सिंपली सम हो जाएगा। तो हम रिलेटिव एरर का सम करेंगे तो यहाँ पे कितना मिलेगा, five percent, five percent, five percent, मतलब five plus five plus five, fifteen percent, ठीक है। तो ये इसका आंसर जो हो जाएगा ये, अब इसको सॉल्व करोगे तो वो सब चीज़ आ जाएगा आपका four hundred plus minus fifteen percent, this is the answer, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हुआ, जो चीज़ आप यहाँ पे सीखे हो बस उसका एप्लीकेशन है। तो यही चीज़ होगा, जो जो चीज़ हम, अ, सीखते जाते हैं आगे आगे जितना कॉन्सेप्ट इंट्रोड्यूस होता रहेगा उतना कॉन्सेप्ट को वो क्या करेगा, एक एक किसी न किसी फॉर्मेट में उसे, अ, इन्वॉल्व करा करा के क्वेश्चंस देता रहेगा। जैसे एक एग्जांपल और कर लेते हैं, जैसे मैंने देखो एफिशिएंसी टाइप के फॉर्मेट से आपसे क्वेश्चन कराया, तो, अ, जैसे जैसे आप ये करोगे आपके पास में ये आता रहेगा, डिफरेंट डिफरेंट एप्लीकेशन बेस पे क्वेश्चंस जो होगा वो आता रहेगा। तो एक और, एक और क्वेश्चन हम यहाँ पे बना लेते हैं। मान लिया कि एक पैरेलल सर्किट आपके पास है, पैरेलल सर्किट में ये आर वन है, ये आर टू है। ऑब्वियसली पैरेलल सर्किट में करंट का डिवीजन हो जाता है, तो यहाँ से करंट आई गई है तो इसमें आई वन जाएगी और इसमें आई टू जाएगी, ये डेफिनेट है। सपोज करो कि इस केस में हमने आई वन के बारे में बता दिया कि I one is equal to one fifty plus minus one और आई टू के बारे में हमने बता दिया two fifty plus minus two ampere है, ये आई वन आई टू है। तो डेफिनेटली यदि कोई पूछता है कि आई क्या है तो सॉल्व कर दोगे। ऑब्वियसली इसमें के सी एल के अनुसार से आई वन और आई टू का समेशन आई होगा, तो डेफिनेटली I जो है वो I one plus I two है।
और समेशन है तो ये सिंपल 150 प्लस 250 हो जाएगा और प्लस माइनस समेशन में उसके एब्सोल्यूट एरर सम हो जाते हैं, तो इसलिए ये 1 प्लस टू थ्री हो जाएगा। तो सिंपल ये कितना हो जाएगा, फोर हंड्रेड और plus minus three ampere. This is the answer. Clear? तो इस तरह से आपके पास क्या है कि एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चंस जो होते हैं वो इस तरह से क्वेश्चंस आ सकते हैं, ठीक है। तो ये एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन हो गया। अब हम थोड़ा सा थ्योरेटिकल एस्पेक्ट पे चलेंगे। ये ये थ्योरेटिकल पार्ट है, ठीक है। इसमें मैं चीज़ों को समझा देता हूँ, इसे लिखने की जो बारी है आप वीडियो को पॉज करके लिख लेना। मैं इसका एक स्नैपशॉट यहाँ पे पूरा दे दूंगा, उसको कॉपी में लिख लेना, ठीक है। मैं सिर्फ और सिर्फ आपको ये कोशिश कर रहा हूँ कि आपको एरर के बारे में थोड़ा-थोड़ा चीज़ें जो है वो बता दूँ, ठीक है, कि एरर कितने तरह का होता है, कैसा होता है, वो सारा चीज़ बता दूं। इसका एक स्नैपशॉट है, मैं पहले से लिखा हुआ उसी को सीधे स्क्रीन पे लाता हूँ और उससे आपको पढ़ाता हूँ, ठीक है। तो उसको मैं उसको समझा देता हूँ, उसको लिखने की जो जिम्मेदारी है वो आपकी है, ठीक है। तो ये पूरा एरर से रिलेटेड एक थ्योरेटिकल पोर्शन है, ठीक है। तो उसमें मैं समझा देता हूँ एक एक करके, क्योंकि अब यदि मैं एक एक करके इसमें लिखाऊँ तो अच्छा खासा देर लग जाएगा, तो सीधे मैं यहाँ पे इसको डील कर देता हूँ। जो एरर होता है, ठीक है, जो एरर होता है उसको आप मेनली तीन कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हो। पहला को हम कहते हैं ग्रॉस एरर, दूसरा को कहते हैं सिस्टमेटिक एरर और तीसरा को कहते हैं रैंडम एरर, ठीक है। तो ग्रॉस एरर, सिस्टमेटिक एरर और रैंडम एरर क्या है उसको हम यदि देखें तो जो ग्रॉस एरर जो होता है वो उसका कॉज क्या होता है। देखो जैसे अभी आप देखोगे कि अभी अभी तक हमने ये सीखा है कि कोई भी measurement करोगे तो एरर आएगा, पर एरर आएगा तो हो सकता है कि वो इंस्ट्रूमेंट में खराबी की वजह से आया है, ऐसा भी हो सकता है कि हमने ह्यूमन ने रीडिंग गलत कर लिया है, ऐसा भी हो सकता है जो प्रैक्टिकल प्रोसीजर्स था, मतलब कि इसके बाद ये करना है, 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 उसकी वजह से एरर आ गया है। हो सकता है कि मशीन जो डिज़ाइन है वो रूम टेम्परेचर पे काम करने के लिए डिज़ाइन है और आप उसे सियाचिन ले गए जहाँ पे टेम्परेचर बहुत वेल बिलो जीरो डिग्री है, तो यदि वहाँ पे ले गए तो उसमें प्रॉब्लम शुरू हो जाएगी, तो उसकी वजह से measurement जो है, मेजर्ड वैल्यू जो है वो डिफर कर गया ट्रू वैल्यू से, ठीक है। और ऐसा भी कभी-कभी होता है कि आपको पता ही नहीं चलता कि किस वजह से ये एरर आया है, ठीक है, उसको रैंडम एरर कहते हैं, मतलब वो वजह क्या था वो हमें पता नहीं चला, ठीक है, और वो एरर आ गया measurement के समय में। तो इन सब चीज़ों को यदि हमें सिस्टमेटिकली यदि कैटेगराइज करना है तो उसके लिए ग्रॉस एरर, सिस्टमैटिक एरर और रैंडम एरर में तीन पार्ट में इसे डिवाइड किया गया है। ग्रॉस एरर में उन सब एरर को रखा गया है जहाँ पे जो ह्यूमन मिस्टेक्स शामिल होते हैं। तो ह्यूमन मिस्टेक यदि शामिल है तो उस केस में हम क्या कहेंगे, उसको ग्रॉस एरर कहते हैं, ठीक है। जैसे कभी-कभी ऐसा होता है कि जैसे सपोज करो कि हम यहाँ पे इंडिकेटर यहाँ पे है और ये इंडिकेटर जो है, ये इंडिकेटर यहाँ पे फाइव वो कर रहा था और आप इस साइड से देखोगे तो हो सकता है कि यहाँ पे इस, इस पॉइंट पे आपको इंडिकेटर देखे, ठीक है। इधर, इधर आई है तो आपको दिखे थोड़ा सा दूर, यदि टॉप पे बिल्कुल है तब आपको दिखेगा एग्जैक्ट। तो ऐसा भी हो सकता है कि जो साइटिंग की वजह से जो साइट ओवर साइट हो गया, तो कहीं कहीं ट्वेंटी सिक्स पॉइंट एट है, ट्वेंटी एट पॉइंट सिक्स आपने लिख दिया, ठीक है। कहीं पे आपने इसको फोर था, ये आपने इसको फोर पॉइंट फाइव लिख दिया, ठीक है। तो वो सब चीज़ इसमें आ जाएंगे, ठीक है। रॉन्ग रीडिंग हो जाएगा, ये सारा चीज़ इसमें आ जाएगा। तो इनकरेक्ट, इसमें कारण क्या क्या हो सकता है, इनकरेक्ट एडजस्टमेंट, ठीक है, इसमें इम्प्रॉपर एप्लीकेशंस, मिसलीडिंग ऑफ जो, जो इंस्ट्रूमेंट्स होता है, तो जितने भी ह्यूमन कर सकता है, रीडिंग से लेके मिसलीडिंग ऑफ इंस्ट्रूमेंट तक भी, मतलब इंस्ट्रूमेंट को सही से हैंडल आपने नहीं किया। आपने देखा होगा कभी-कभी आप जब आपको गुस्सा आता है आप कंप्यूटर को थोप देते हो ऐसे करके, ठीक है, आपको कोई चीज़ नहीं चलते रहता है, मोबाइल वोबाइल तो ऐसे कर देते हो, वो मिसलीडिंग हो गया। तो इसी तरह से एक्सपेरिमेंट कर रहे हो, कोई चीज़ नहीं दे रहा, आपने कुछ ऐसा कर दिया, मिसलीडिंग कर दिया। मिसलीडिंग में ये भी आएगा कि आपने जो एक्सपेरिमेंट किया उसका प्रोसीजर सही नहीं रखा है, तो वो सारे चीज़ ग्रॉस एरर के टर्म्स में आएंगे। दूसरा होता है सिस्टमेटिक एरर। हाँ, यदि कोई पूछता है कि क्या ग्रॉस एरर को एलिमिनेट किया जा सकता है, तो एलिमिनेशन का मतलब तो सभी पूरा ही खत्म हो गया। हाँ, इसको मिनिमाइज किया जा सकता है। एलिमिनेशन का मतलब, एलिमिनेशन में आपको एकदम एलिमिनेट करने के लिए आप कर सकते हैं कि एकदम ह्यूमन करेक्टली मेजर करे, लेकिन ज़रूरी नहीं कि measurement में कुछ ना कुछ आई जो साइट है वो गड़बड़ है या देखने में गड़बड़ है, तो कुछ ना कुछ गड़बड़ हो सकता है। तो हाँ, इसके मिनिमाइजेशन का चांस बहुत ज़्यादा है, ग्रॉस एरर को कम कर सकते हो बहुत अच्छे से। उसके बाद आता है सिस्टमेटिक एरर। यदि सिस्टमेटिक एरर को हम देखें तो इसको तीन पार्ट में हम डिवाइड कर सकते हैं। पहला, जैसे कंस्ट्रक्शनल या इंस्ट्रूमेंटल एरर है, जैसे जो हमने सपोज करो कि हमारे पास में एक पूरा measurement सिस्टम था, तो बहुत पाँच छः स्टेजेस थे, सभी को आपस में कनेक्ट करना था, बहुत ज़बरदस्त तरीके से वायरिंग करना था, सब चीज़ करना था, तभी जाके आपको प्रॉपर आएगा। आपने उस उसमें और जो आपने वो पार्ट लाया खरीद के, उसके अंदर में कंस्ट्रक्शनल एरर है, कोई चीज़ मैन्युफैक्चरर से ही दिक्कत हो गई कि वो चीज़ वो, वो बन के नहीं आया, कोई वायर टूटा हुआ है, कुछ भी ऐसे आ गया है, तो आप उसको ठीक करना पड़ेगा, तो उसकी वजह से भी तो एरर आएगा। तो इसमें तो ये हम कह सकते हैं कि इस इंस्ट्रूमेंट्स को हम आराम से इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं यदि ये डिफेक्टिव पार्ट है तो, ठीक है। यदि इंस्ट्रूमेंट को मिसयूज किए हो तब भी वहाँ से वो, वो डिफेक्ट उसमें रह जाता है, उस मिसयूज को भी हम कर सकते हैं। कभी-कभी लोडिंग इफेक्ट की वजह से भी आता है। जैसे होता क्या है कि सेम जो आपके पास में जो वोल्ट मीटर है, सेम जैसे वोल्ट मीटर या आमीटर है, उस उसमें लोडिंग जब चेंज होता है तो रीडिंग चेंज करना शुरू कर देता है। इसके बारे में हम थोड़ा सा डिटेल वोल्ट मीटर आमीटर ये सब में पढ़ेंगे। तो वो सब कंस्ट्रक्शनल या इंस्ट्रूमेंटल एरर में आ गया। कुछ इन्वायरमेंटल एरर भी हो सकता है, एरर ड्यू टू जैसे टेम्परेचर, ह्यूमिडिटी, ये सब के चेंज होने की वजह से, आसपास में मैग्नेटिक फील्ड है उसकी वजह से कुछ चीज़ आ गया, तो वो सब इन्वायरमेंटल एरर में आ गया। ऑब्जर्वेशनल एरर जैसे पैरेलैक्स, जैसे आपको दो पैरेलल लाइन के बीच में डिफरेंस ही नहीं दिख रहा है, तो आप क्या करोगे, तीनों को, सभी को एक ही रीड कर लोगे, तो वो सब चीज़ उसमें आ जाता है, ठीक है। तो ये सब चीज़ें जो है वो सिस्टमेटिक एरर है और सिस्टमेटिक एरर को भी मिनिमाइज कर सकते हैं, ठीक है, और उसको स्टडी कर सकते हैं, पता कर सकते हैं कि कहाँ की वजह से आया। उसके बाद आता है रैंडम एरर। जब रैंडम एरर आता है कि इसके बारे में हमें पता ही नहीं है, इसका रीजन क्या है, क्यों आया है, तो आप सोचो जिसके बारे में पता ही नहीं है तो हम उसको कैसे एलिमिनेट कर सकते हैं या कैसे उसको हटा सकते हैं, ठीक है। तो इसमें इसको प्रोबेबल एरर भी कह सकते हैं, इसको एक्सीडेंटल एरर भी कह सकते हैं, किसी भी वजह से एरर आ सकता है। इस तरह का जो एरर होता है उसके लिए हमारे पास में इसका स्टडी तो हम कर पाते हैं, इसको एलिमिनेट करना मुश्किल है, लेकिन स्टडी कर सकते हैं कि अच्छा रैंडम रीजन की वजह से जो एरर आ सकता है वो इतना आ सकता है, ठीक है। तो उसके लिए हम पूरा जो हमारा स्टैटिकल एनालिसिस जो होता है वो चीज़ हम यहाँ पे करते हैं। तो गॉसियन स्टैटिकल एनालिसिस जो है वो इस रैंडम एरर को पढ़ने के लिए आता है, जिसको हम अभी नेक्स्ट में, जैसे आपने सुना होगा एवरेज और डेविएशन और ये सब सारी चीज़, अब स्टैंडर्ड डेविएशन, वो सब चीज़ हम उसको उसमें देखेंगे, ठीक है। तो वो सब चीज़ें जो रैंडम एरर है उस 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 वाले पोर्शन को एक स्टैटिकल एनालिसिस जो है उससे हम सॉल्व करेंगे, ठीक है। अब इस वाले जो ये एरर रहेगा हमेशा रहेगा ही रहेगा, आप इसको एलिमिनेट नहीं कर सकते। जैसे इस सबको मिनिमाइज करने का आपके पास में साधन है, ह्यूमन को अच्छा ले आइए, अच्छे एक्सपेरिमेंटर को ले आइए, आपको ये खत्म हो जाएगा। सिस्टमेटिक एरर अच्छे इंस्ट्रूमेंट्स को ले आइए, प्रोसीजर्स को सही रखिए, ठीक है। तो ये सब चीज़ को मिनिमाइज कर सकते हैं, रैंडम एरर को कुछ नहीं कर सकते, है ना। तो ये चीज़ का एनालिसिस का तरीका हमारे पास में आगे आएगा। तो आज के क्लास के लिए इतना ही है। नेक्स्ट क्लास में मैं आपको क्या करूँगा कि आ, आपको बताऊँगा कि स्टैटिकल एनालिसिस कैसे करते हैं, ठीक है। वो नेक्स्ट क्लास में, क्योंकि वो भी एक बड़ा सा पोर्शन है, उसमें सारा चीज़ हम कैलकुलेट करेंगे, ठीक है। रिक्वेस्ट वही है कि आप इसको अपने दोस्तों में फॉरवर्ड करें, सब मिल के पढ़े, कमेंट्स आप जो भी क्वेश्चन दिया जाए उसमें ज़रूर आप कमेंट करें, ठीक है। ऑनलाइन प्लेटफॉर्म आप, आप एक बनाओ, ऑनलाइन प्लेटफॉर्म बनाओगे तो वो हमेशा रहता है। कोई आपने डाउट पूछा, मैंने नीचे आंसर कर दिया, डाउट पूछा मैंने आंसर कर दिया, या रिफर कर दिया कि इस लेक्चर को देख लो, ऐसे देखो, तो हमेशा रहेगा। जब भी आपको कुछ ऐसा दिखा आप, आप आराम से जाके उस चैनल पे एज इट इज़ है आप देख सकते हो, ठीक है। और नोट्स जरूर बनाओ, नोट्स बनाना भी एक गुड हैबिट होता है, ठीक है। Okay, bye bye, thank you.